नमस्कार किसान भाइयों, श्री भूमि इन्फो के यूट्यूब चैनल में आपका हार्दिक स्वागत है। किसान भाइयों, इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। आज हम बात करेंगे जेके सीड्स की दो वैरायटियों के बारे में जो महत्वपूर्ण किस्में हैं। पहली आप पीछे से लगाते आ रहे हैं, एक वैरायटी जेके सीड ने पिछले साल नई वैरायटी दी थी जो इस साल बहुत ज़्यादा फार्मर्स उसको लगाएंगे। पिछले कुछ सालों से किसान भाई जेके सीड्स की पास पास वैरायटी लगाते आ रहे हैं और ये किसानों की पहली पसंद भी बनी हुई है। जो किसान पास पास पिछले दो तीन सालों से लगाते आ रहे हैं वो पास पास का ही चुनाव करते आ रहे हैं। इस वैरायटी में कुछ महत्वपूर्ण खासियत हैं जिस कारण से ये किसानों की पसंद अभी तक बनी हुई है। अभी नई जो वैरायटी दी है उसके बारे में बात करने से पहले पहले पास पास के बारे में थोड़ा सा अपन चर्चा करेंगे, जिससे कि इस वैरायटी की कुछ अलग से खास खास बातें हैं वो हम जान सके। पिछले सालों में जेके के पास पास का उत्पादन अच्छा रहा। दो हज़ार बीस में भी आ, किसानों ने इसका अच्छा उत्पादन लिया है। दो हज़ार सत्रह, अठारह, उन्नीस से ये लगती आ रही है। जानते हैं इस वैरायटी में क्या खास है। मध्यम अवधि की किस्म है साथियों। इस वैरायटी को हम आ, मीडियम टाइम से लेके लेट तक बिजाई कर सकते हैं। हल्की व दोमट मिट्टी में अच्छी तरह से कामयाब किस्म है किसान भाइयों। आप हल्की और दोमट मिट्टी में इसे लगा सकते हैं, अच्छा उत्पादन ले सकते हैं। इसमें बॉल्स जो है टिंडे यानी कि लड़ियों में लगते हैं, गुच्छेदार लगते हैं और बराबर अधिक संख्या में लगते हैं। इस कारण से किसान भाई इसको अधिक पसंद करते हैं। चुगाई में बेहद आसान, ये सबसे खास बात है इस वैरायटी की। फैलाव कम, कद ज़्यादा के कारण प्रति एकड़ में पौधों की संख्या ज़्यादा, ज़्यादा पौधों की संख्या के कारण उत्पादन भी ज़्यादा आता है। अगली जो नई किस्म है जेके पचानवे जीरो एक, नई वैरायटी है पर सभी किसान भाइयों को ये पसंद आएगी। पिछले साल कंपनी ने काफ़ी जगह पे इसे लगवाया था और अच्छा उत्पादन रहा था। मध्यम से अच्छी पैदावार देती है। मध्यम ज़मीनों में आप इसे लगा सकते हैं। हल्की व दोमट मिट्टी की ज़मीनों में आप भी आप इसे लगा सकते हैं। इस वैरायटी की अन्य बहुत सी खासियत हैं साथियों। ये जो बैकग्राउंड में आप वीडियो देख रहे हैं ये पचानवे जीरो एक का है और ये एक ही जगह पर गुच्छेदार बॉल्स बनाती है। एक ही जगह पर तीन से चार टिंडे इसके लगते हैं और बॉल्स की संख्या पौधे पर बहुत ज़्यादा होती है, जिससे कि किसान का उत्पादन बढ़ता है। फैलने वाले पौधे हैं, अच्छी किस्म है, फैलने फैलाव भी अच्छा लेती है और बॉल्स की संख्या भी ज़्यादा रहती है। पत्तों की संख्या इसमें कम है। पत्तों की संख्या कम होने के कारण सफ़ेद मक्खी का प्रकोप जो है इसमें कम होता है। फूल गुड़ियाँ नीचे भी कम गिरती हैं। ये हमने काफ़ी प्लांट इसके विजिट किए थे, देखा था। अच्छी किस्म है, आप इसे बेझिझक लगा सकते हैं। चुगाई में भी बेहद आसान है और रेशा है जो अच्छा है, वजनदार रेशा इसका निकलता है।
ये देखिए आप जो बॉल्स जो हैं टिंडे, यानी कि एक ही जगह पर काफ़ी सारे बॉल्स इसमें बनते हैं। ये देखिए आप इस तरह से तीन से चार बॉल्स एक ही जगह पर गुच्छेदार अंगूर की तरह इसमें लगते हैं, अंगूर की तरह गुच्छे लगते हैं इसमें। ये इस वेराइटी को बाकी वेराइटियों से अलग बनाता है। ये इस वेराइटी की सबसे खास बात है। और बॉल्स का जो साइज़ है वो भी काफ़ी अच्छा है किसान भाइयों, अच्छा साइज़ है बॉल्स का, बॉल्स छोटे नहीं है, रेशा भी अच्छा निकलता है और उत्पादन भी हमें ज़्यादा मिलता है। किसान भाइयों अच्छा उत्पादन देने वाली किस्म है, आप इसे लगा सकते हैं, बेझिझक लगा सकते हैं। अभी जैसे कपास की बिजाई का समय चल रहा है तो आप एक दो एकड़ में इसे ज़रूर लगाएं। पचानवे एक जीरो पचानवे जीरो एक का ये फील्ड आप देख रहे हैं। अपने को हमारे खेत में जो कचरा निकलता है उसको जलाना नहीं है, कचरे को बिल्कुल नहीं जलाना है, क्योंकि इस कचरे के अंदर जैविक कार्बन होता है जो अपन कचरा जला देते हैं तो ख़त्म हो जाता है। इसको अपने को ज़मीन के अंदर ही बुहाई के द्वारा, जुताई के द्वारा ज़मीन के अंदर ही डालना है, पूरा का पूरा कचरा ज़मीन में, जिससे कि ज़मीन की उर्वरा जो शक्ति है वो बढ़ेगी और नमी ज़्यादा समय तक बनी रहती है। एक तरह से एक खाद के रूप में ये आ, काम करेगा। इसके ऊपर अपन डीकम्पोजर देते हैं तो और अच्छे रिजल्ट आते हैं। दूसरा, डी ए पी की अपने को बिजाई नहीं करनी है मशीन के द्वारा। डी ए पी अपने को बिल्कुल भी बिजाई नहीं करनी है। डी ए पी का छिड़काव करना है, हाथ से छिंटा देना है, छिड़काव करना है खुले में, उसके बाद में बुआई करनी है, जुताई करनी है। डी ए पी की बिजाई कपास में नहीं करनी है। सिर्फ एक ही बार शुरुआत में अपने को डी ए पी का छिड़काव करना है, उसके बाद ऊपर से भी डी ए पी की बिजाई नहीं करनी है। डी ए पी की जगह पर अब हमें कुछ अन्य चीज़ों का उपयोग करना है। डी ए पी कपास की फसल में अपन बिजाई करते हैं तो लाभदायक नहीं है। अगर हो सके तो बर्मी कंपोस्ट यानी कि केंचुआ खाद शुरुआत में बुआई के समय जब डी ए पी का छिड़काव करते हैं उस समय केंचुआ खाद ज़रूर डालें, कम मात्रा में डालें आपके वहाँ पे अगर अवेलेबल होती है तो, क्योंकि केंचुआ खाद नमी बनाने में सहायक है और ज़मीन को शक्तिशाली बनाती है। उखेड़े की जो समस्या है या फंगस की जो समस्या है वो केंचुआ खाद ख़त्म करने में उपयोगी है। अगर आपके पास केंचुआ खाद उपलब्ध नहीं होती है तो हमें गोबर की खाद पर पंद्रह दिन तक ट्राइकोडर्मा के घोल का छिड़काव करना है। एक ड्रम में ट्राइकोडर्मा का घोल बना लें घर पे ही, उसका छिड़काव करके वो आप डाल सकते हैं। उसके बाद बात आती है कि हम अगर डी ए पी के स्थान पर अन्य चीज़ें क्या देते हैं। अगर अपन डी ए पी नहीं डालते हैं खेत में, मतलब छिड़काव करते हैं, ऊपर से बिजाई नहीं करते हैं, तो डी ए पी के स्थान पर हमें क्या देना है।
तो किसान भाइयों, डी ए पी की जगह पर हम single super phosphate, potash, N P K, urea का प्रयोग कर सकते हैं। खड़ी फसल में भी पोटास और सुपर एन पी के की बिजाई कर सकते हैं। कुछ किसान भाई ऊपर से जो बिजाई करते हैं उस टाइम अपन सिंगल सुपर फॉस्फेट, पोटास और एन पी के, यूरिया ये ही देंगे, डी ए पी की बिजाई ऊपर से नहीं करेंगे। सिंगल सुपर फॉस्फेट हमारे ज़मीन का जो पी एच मान होता है उसको संतुलित रखने में बहुत सहायक है, बहुत अच्छे रिजल्ट आते हैं सिंगल सुपर फॉस्फेट के। दूसरा, सिंगल सुपर फॉस्फेट की बिजाई करने से डी ए पी को अपन हटा देंगे, उसके स्थान पर इसी का उपयोग करेंगे। साथ में अपन पोटास मिला सकते हैं, पोटास के भी अच्छे रिजल्ट आते हैं। पैंसठ से पचहत्तर किलो तक अपन सिंगल सुपर फॉस्फेट दे सकते हैं। को पोटास पोटास की अगर बात करें तो पोटास कपास की फसल में सबसे ज़्यादा उपयोग, सबसे जो ज़रूरी तत्व है वो है पोटास। रेशे का बनना, तिड़क का रुकना, पूरा का पूरा जो रेशा बनता है या जो बॉल्स बनते हैं जिसे आप टिंडा भी कह सकते हैं, वो भी पोटास की ही then होती है। इसलिए हमें पहली सिंचाई में, दूसरी में, तीसरी में, चौथी सिंचाई तक पोटास देते रहना चाहिए। जितना ज़्यादा अपन पोटास देंगे, हर सिंचाई पे बीस किलो से तीस किलो प्रति एकड़, पच्चीस किलो प्रति एकड़ दें तो अपन एक एकड़ में नब्बे किलो तक पोटास ज़्यादा से ज़्यादा बार बार में दे सकते हैं, एक साथ नहीं, बार बार में दे सकते हैं। पोटास सबसे ज़रूरी तत्व है, इसलिए सिंगल सुपर फॉस्फेट और पोटास। सिंगल सुपर फॉस्फेट आप जैसे पहले डी ए पी की बिजाई करते थे उस जगह पे वैसे का वैसे ही अपने आपको आपको सुपर का उपयोग करना है, कोई अलग से कोई काम नहीं करना। लेकिन डी ए पी का बाद में उपयोग नहीं करना है, लास्ट तक डी ए पी का कहीं भी उपयोग नहीं करना है और पोटास और सुपर का ही प्रयोग करना है। अब उसके बाद अपन कुछ चीज़ें माइक्रोन्यूट्रिएंट्स के बारे में बात करेंगे और ये जिंक वगैरह के बारे में बात करेंगे। लेकिन इससे पहले मैं आपको बता दूं, एन पी के और यूरिया का प्रयोग पहले जैसे आप करते आ रहे थे उस आ, उसी मात्रा में आप कर सकते हैं। ज़रूरी चीज़ें डी ए पी छिड़काव में देना है पहले, और सिंगल सुपर फॉस्फेट और पोटास की बिजाई करते रहना है। पोटास आप बाद में भी देते, छोटे नरमे में आप छिटा दे सकते हैं, बड़े में पत्तों पे लग जाती है तो जलने की समस्या आती है। माइक्रोन्यूट्रिएंट्स माइक्रोन्यूट्रिएंट्स यानी कि सूक्ष्म तत्व जैसे zinc, magnesium, calcium, boron, ferrous जो भी है वो आप पहले दूसरे पानी पे नहीं देना। आपको तीसरे या चौथे पानी पे अगर आप वो इसका उपयोग करते हैं, आपको लगता है कि ज़मीन में माइक्रोन्यूट्रिएंट्स कम है, तो आप तीसरे या चौथे पानी पर ये दें। कुछ कंपनियों में मिक्सचर भी आते हैं, अच्छी कंपनी का आप मिक्सचर भी उपयोग कर सकते हैं, इसकी हम आपको जानकारी दे देंगे। और आप घर पर ड्रम में घोल बना के भी ये कुछ चीज़ें तैयार कर सकते हैं जो हमारी ज़मीन के लिए बहुत ज़्यादा उपयोगी होते हैं। उसके बारे में अलग से एक वीडियो बनाऊंगा, उसमें आपको ये जानकारी अगले वीडियो में दूंगा कि आप घर घर पे दो ड्रम में कैसे माइक्रोन्यूट्रिएंट्स या ट्राइकोडर्मा घर पे कैसे तैयार कर सकते हैं और हर पानी में आप ड्रिप के द्वारा या पानी में डायरेक्ट आप उसे पाइप के द्वारा छोड़ सकते हैं। तो किसान भाइयों, आज अपन ने डी ए पी के ऊपर बात की। अब अपन कपास में आगे स्प्रे कैसे करना है और छिड़काव कैसे करना है। हमें केमिकल का छिड़काव कपास के अंदर सबसे कम करना है, सबसे कम। हमारा खर्चा भी बचाना है और केमिकल का छिड़काव जो पेस्टिसाइड है, जो बहुत घातक जहर है, वो बहुत कम करने हैं। इसलिए इस पर मैं स्प्रे के बारे में अगले वीडियो में एक अलग से आपको पास वीडियो बनाकर भेजूंगा, जिसमें ये सारी जानकारियां आपको मिलती रहेंगी। तो किसान भाइयों, सबसे उपयोगी बात जो थी डी ए पी का अपने को छींटा देना है और वर्मी कंपोस्ट का उपयोग करते रहना है। और कुछ पिछले साल दो स्प्रे का एक कॉम्बिनेशन आया था जिसके स्किन पेस्ट पे ज़्यादा रिजल्ट मिले थे पेस्ट कंट्रोल में, लेकिन उसके बाद नरमे ने पकाव ले लिया था। इसलिए हमें जहर है जो कम से कम डालना है ताकि हमारा जो कपास का पौधा है लास्ट तक, अंत तक, चुगाई तक हरा भरा रहे। किसान भाइयों, अगर जानकारी अच्छी लगी और अगले वीडियो में और बेहतर जानकारियां आपको मिलने वाली है, तो आपसे निवेदन है इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और बेल का जो नोटिफिकेशन बेल है उसका बटन भी आप नोटिफिकेशन भी ऑन कर लें ताकि हमारे आने वाले वीडियो आप तक पहुंचते रहें। किसान भाइयों, आने वाले वीडियो में अपन कपास के ऊपर स्प्रे के बारे में चर्चा करेंगे, घर पर कुछ चीज़ें अपन बना सकते हैं उसके बारे में भी अपन चर्चा करेंगे। तो सभी किसान भाइयों का धन्यवाद।